अस्सलाम वालेकुम। The NEWZ WAY में आपका इस्तकबाल है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आज CABINET MEETING के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना में 29 MAY तक LOCKDOWN जारी रहेगा। हुकूमत कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए मुसलसल इक़दामात कर रही है और उस पर संजीदगी से कोशिश भी कर रही है। फ़िलहाल कोरोना वायरस के वैक्सीन निकलने में अभी देरी है, लेकिन एहतियाती तौर पर ये इक़दामात ज़रूरी है और समाजी फासले यानी सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखना ज़रूरी है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने यह भी कहा कि रियासत में हैदराबाद, रंगारेड्डी और मेडचल में सख्ती से LOCKDOWN पर अमल होगा। तेलंगाना में जो RED ZONE है वो सूर्यापेट, वरंगल, वकाराबाद, हैदराबाद और रंगारेड्डी है, जहां पर छियासठ फ़ीसद पूरी केसेस आए हैं। ये इलाके बुरी तरह से मुतासर हुए हैं। तेलंगाना के छः अजला RED ZONE में हैं, नौ ग्रीन ज़ोन में और अट्ठारह अजला ऑरेंज ज़ोन में हैं। उन्होंने बताया कि जो नाइट कर्फ्यू है वो ज्यों का त्यों बरकरार रहेगा। और वज़ीर आज़म ने अवाम से ताउन की अपील की है कि रात के सात बजे से सुबह के छः बजे तक कर्फ्यू जारी रहेगा। वज़ीर आला ने यह भी कहा कि cement, hardware, electrical shops, steel shops और एग्रीकल्चर टूल्स की दुकानें खुली रहेंगी। तामीराती सरगर्मियाँ भी शुरू की जा सकती हैं, लेकिन RED ZONE में किसी भी तरह की दुकानें खुली रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सिर्फ ज़रूरी अशियात की दुकानें खुली रहेंगी। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने यह भी वाज़ेह किया कि किसी भी किस्म की रिलीजियस गैदरिंग या पॉलिटिकल मीटिंग्स ना की जाए और सारी रियासत के मुसलमान अवाम से अपील करते हुए कहा कि वो ख़ुद माफ़ी चाहते हैं कि सारी इबादत और तरावीह अपने घर से ही अदा करें। वज़ीर आला ने यह भी वाज़ेह किया है कि माइग्रेंट्स जो अपने अपने मकाम पर जाना चाहते हैं उनके लिए स्पेशल इंतज़ाम किया जाएगा। एस एस सी जमात के लिए भी इम्तिहानात के बारे में भी गौर किया जाएगा। हाई कोर्ट की मंजूरी हासिल करने के बाद इस सिलसिले में फ़ैसला होगा। और रियासत तेलंगाना में महकमे बल्दिया और महकमे पुलिस के अवाम के लिए पूरी तरह से ताउन होगा।